नमस्कार दोस्तों। इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे की सिलसेम्टी टाबलेट का उप्योग किन कंदीशन्स में किया जाता है। कॉम्बिनेशन होता है। सिलसेम टी टैबलेट के अंदर सॉल्ट कमपोजिशन सिलनेडिपाइन 10 mg और टेलमिसार्टन 40 mg होता है। जब किसी व्यक्ति का ब्लड प्रेशर किसी एक दवा से नियंतरन में न हो रहा हो, तब डॉक्तर दो दवाओं के कॉम्बिनेशन वाली सिलसेम टी टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। सिलसेम टी टैबलेट का उप्योग हाइपरटेंशन होने पर किया जाता है, यानि जिन व्यक्तियों का ब्लड प्रेशर अधिक रहता है। क्योंकि लंबे समय तक ब्लड प्रेशर अधिक रहने की वज़ह से kidney failure, heart failure, दिल का दौरा पढ़ने का और लकवा लगने का जोखिम अधिक हो जाता है। इसके अलावा लंबे समय तक ब्लड प्रेशर अधिक रहने की वज़ह से आखों की ब्लड वेसल भी damage हो सकती है। और आखों की देखने की दृष्टी कम हो सकती है एक नॉर्मल व्यक्ती का ब्लड प्रेशर 120-80 होता है अगर किसी व्यक्ती का ब्लड प्रेशर उपर वाला 140 से ज्यादा और नीचे वाला 90 से ज्यादा है तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ति का ब्लड प्रेशर ज्यादा है, साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में सिलसैम्ती टैबलेट की वज़ा से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में सिलसैम्ती की वज़ह से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं, जैसे हाथों व पैरों का ठंडा होना, शरीर में थकान व सुस्ती होना, बार बार पेशाब आना, शरीर में प्लेटलेट काउंट कम होना, सिर चक्राना, वजन का बढ़ना, सास फूलना, सिर दर्ध होना, उल्ती आने का मन होन पेट में दर्ध होना, चेहरे, हाथों व पैरों में सूजन होना, घबराहट होना, दिल की धड़कन का धीमा होना, कब्स होना और नींद अधिक आना आदी साइड इफेक्स सिलसैम टी टैबलेट की वज़ह से हो सकते हैं, इसके अलावा कुछ व्यक्तियों में सिलसैम टी की वज़ह से जो खाम और गले में खराश या गले में इंफेक्शन भी हो सकता है, अब हम डिसकस करेंगे की सिलसैम टी टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेर होता है, सिलसैम टी टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है, और खाना खाने के बाद भी लिया ज व्यक्तियों को डॉक्टर सिलसैम टी टैबलेट को दिन में केवल एक बार ही और शाम को सोते समय लेने की सला देते हैं। सिलसैम टी टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको सिलसैम टी टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि सिलसैम टी टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। सिलसैम टी टैबलेट के साथ दर्थ को कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली नॉन स्टेरोइडल एंटी इंफलमेटरी दवाईया जैसे एसिकलोफनेक, डाइकलोफनेक, आईबुप्रोफेन और निमसुलाइड आधी दवाओं को सिलसैम टी टैबलेट के साथ नहीं ले ब्लड प्रेशर को अच्छी तरह से नियंतरन में करने के लिए आपको सिलसैम टी टैबलेट के साथ साथ नमक का सेवन कम करना चाहिए, स्मोकिंग नहीं करनी चाहिए, और अगर आपके शरीर का वजन ज्यादा है, तो शरीर के वजन को कम करना चाहिए, इसके अलावा ब्ल सिलसैम टी टैबलेट को लेने के बाद जाइविंग नहीं करनी चाहिए, और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए, जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतरकता की आवशकता होती है, क्योंकि सिलसैम टी टैबलेट को लेने के बाद कुछ व्यक्तियों को नीन विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका सिल्सैम्ती टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं